नमस्कार आप देख रहे हैं साइकालजी शिक्चाहिंदी यूट्यूब चैनल बेसिक टर्मीन रिसर्च मेथालजी की व्याख्यान सिंख्रा में आज हम लोग जनसंख्या तथा प्रतिदर्श के संप्रत्य को अस्पष्ट करने का प्रयास किया जाएगा दोस्तों जब भी हम रिसर्च करते हैं तो रिसर्च के दौरान हम किसी न किसी जनसंख्या पर ही अनुसंधान कारी संपर्न करते हैं अब प्रश्ण यह उड़ता है कि जनसंख्या किसे कहा जाए या जीव संख्या किसे कहेंगे पापुलेशन क्या होती है इन ही प्रस्णों का उत्तर रोडने के लिए हाईए हम लोग इस कांसेप्ट पर विचार करें जनसंख्या या यूनिवर्स एक ऐसा समू होता है जिस पर हम अपना रेसर्च करते हैं टोटल नम्मर आफ रिस्पॉंडेंट्स विच वी वान टू इस्टड़ी यानि कि वह टोटल समू या वह टोटल प्रियोज जिस पर हम अध्धेन करना चाहते हैं वे सभी पैपुलेशन कहलाते हैं यानि कि उत्तरदाताओं की कुल संख्या जो हम अध्यन करना चाहते हैं यूनिवर्स कहलाता है हाईए इसे एक उधारण द्वारा समझे जैसा कि वर्तमान समय में पूरे देश में लागडाउन की इस्थिती बनी हुई है उसके कारण अनेक मानसिक समस्याएं भी देखने को मिल रही हैं जिसमें महिला और पूर्सों में डिप्रेशन की समस्या सामने आ रही है इसी समस्या को ध्यान में रखते हुए अगर हम सोध समस्या बनाएं कि लागडाउन के दारान पूर्वांचल विस्थविद्याले के समस्त एडिन महाविद्याले के कारिरत सिक्चक सिक्चिकाओं के मानसिक स्वास्ति का अध्येन यह एक सोध समस्या है जिसमें हम एक लंबे लागडाउन के दारान सिक्चक सिक्चिकाओं के मानिसिक स्वास्थे का अध्येन करना चाहते हैं अब इसके लिए हमें सबसे पहले जो आंकडे एकठा करने होंगे पूर्वांचल विस्विद्याले के सभी एडिड महाविद्यालियों शंख्या अगर हम एक बार मान लें अनुमानिस संख्या 30 होगी और उन 30 महाविद्यालियों में आवसत सिक्चकों की संख्या का अनुमान 35 मान लिया जाए तो पूर्वांचल विस्विद्यालियों में कुल 1050 सिक्चक सिक्चिका होंगे अब हमारी समस्या ये थी हमारा सोध प्रश्ण यह था कि पूर्वांचल इन्वस्टी के शंख्या एडिड महाविद्यालियों के सिक्चक सिक्चकाओं के मानसिक स्वास्थिका अत्यांड जिन परिस्थितिएयों में lockdown की परिस्थितियों में अब यहाँ पर पुरी तरह से यह define हो जाता है यह परिभासित हो जाता है कि total number of respondent जाने कि ऐसा समू जिस पर हम अध्यन करना चाहते हैं उनकी संख्या कुल 1050 है इसे ही हम population या जन संख्या कहेंगे या जिव संख्या कहेंगे जिव संख्या असपष्ट हो जाने के पस्चाथ हम जिव संख्या के प्रकारों की बात करें तो जिव संख्या के दो मुख्य प्रकार प्रचलित हैं एक को कहा जाता है finite population दूसरा infinite population यानि कि परिमित जन संख्या और आपरिमित जनसंख्या जैसा के इसके नाम से भी आप समझ सकते हैं परिमित जिसको गिना जा सके आपरिमित जिसको गिना न जा सके परिमित जनसंख्या exact number of respondents in the population is known असपस्ट है कि किसी भी जनसंख्या का वह respondent या किसी भी जनसंख्या के उन प्रयोजियों की संख्या जिसे हम गिन सकते हैं वह finite population होता है परिमित जनसंख्या होता है अर्थात यह क्या होता है countable होता है गिननी योग्य होता है उदाहरण के तोर पर अभी हमने जो उदाहरण लिया था बिस्विद्याले के समझ एड़ेड महाविद्यालों में कुल एक हजार पचास सिक्छक सिक्छी का कारेरत है वह एक finite population है वहीं हम infinite population की अगर बात करें तो infinite population exact number of respondents in the population is not known अर्था जनसंख्या का वह संवूग जिसे गिना नहीं जा सकता है या गिननी योग्य नहीं है वह अपरिमित जनसंख्या कहलाती है अर्था यह non-countable होती है जिसे हम गिना नहीं जा सकता है इसका उदाहरण अगर इसी उदाहरण के साथ जोड़कर हम लोग देखें तो अगर आप काध्याइन ये है कि भारत में समस्त महाविद्यालियों में कारेरत सिक्चक सिक्चिकाओं के मानसिक स्वास्थिकाध्याइन तो अवस्य ही यह इन-finite population का उदाहरण होगा क्योंकि भारत के सभी महाविद्यालियों के सिक्चक सिक्चिकाओं का गड़ना करना काफी जटिल है अर्थात इसे किना नहीं जा सकता, countable नहीं है इसलिए यह आपरिमिजन संख्या का उदाहरण होगा जन संख्या के संप्रत्य को असपष्ट करने के पस्चात हम दूसरी संप्रत्य पर विचार करते हैं जिसे प्रतिदर्स अत्वा सेंपल कहा जाता है जैसा कि आप सभी लोग इस सब्द से बखो भी परचित होंगे क्योंकि सेंपल सब्द आम बोल चाल की भासा में भी परियोग किया जाता है लेकिन जब हम सोध की बात करते हैं अरिसंधान की बात करते हैं या रिसर्च की टर्मिनालजी की बात करते हैं तो अवस्य ही यहाँ पर इसकी जो परिभासा होगी यानि कि किसी भी जनसंख्या से लिया गया एक छोटा समू होता है जो जनसंख्या का पूण परतिने दित्तो करता है यहाँ पूण परतिने दित्तो का तात पर यह है कि जनसंख्या में जो भी विसेस्ताइं पाए जाती हैं वह प्रतिदर्स में भी पाए जानी चाहिए इसके लिए अनिक तरह की प्रतिदर्सन दिधियां प्रयोग में लाए जाती हैं जिससे जनसंख्या से प्रतिदर्स का चुनाव किया जाता है अगर हम प्रतिदर्स के प्रकारों की बात करें तो अनसंधान में दो तरह के प्रतिदर्स अधिकतर प्रियोग में लाए जाते हैं एक small sample और large sample ऐसा sample या ऐसा प्रतिदर्स जो जिसके respondent की संख्या 30 से कम होती है वह small sample कहलाता है जबकि large sample और 30 से अधिक प्रियोजियों की संख्या वाले समुह को large sample कहा जाता है sample इसमाल है या large है जनसंख्या finite है या infinite है इन सभी terminology का जानना इसलिए भी अत्यन्त आवस्यत है क्योंकि इसी के आधार पर अनसंधान में इस्टेट इस्टिकल विधियां प्रियोग में लाई जाती है साथ ही साथ इन ही के आधार पर भिन भिन रिचर्च इस्टिप फालो किये जाते हैं इसलिए इन concept का रिचर्च में अत्यन्त ही महत्तपून अस्थान है और एक रिचर्चर को इन सभी बातों का ज्यान होना अत्यन्त आवस्यक है साथ ही साथ बिभिन प्रायोगिक परिच्छाओं में आजकल जो प्रशन पूछे जा रहे हैं खासकर UGC NET के प्रथम प्रशन पत्र में जो की सभी बिस्यों में कामन बिसे के रूप में कामन पेपर के रूप में है वहाँ पर इन सभी टर्मिनोलाजी का अत्यदिक उप्योग किया जाता है इसलिए आवस्यक है कि इन सभी संप्रत्यों को अस्पष्ट रूप से समझा जाए ताकि उसी के अनसार हम रिसर्च के विभिन संप्रत्यों को आसानी से समझ सके आईए प्रतिदर्च को और भी आसानी से समझने के लिए हम पिछले उदाहरन पर बात करते हैं जिसमें हम लोगों ने देखा कि जो हमारा रिसर्च है जो सोद समस्या है उसमें टोटल नम्मर आफ रिस्पॉंडेंट को हम पापुलेशन कहते हैं पापुलेशन कह रहे हैं मानले कि किसी कारण बस या बहुत लार्ज शेंपल लार्ज पापुलेशन या रिस्पॉंडेंट की संख्या होने के कारण हम उस पर अध्यन नहीं करना चाहते हैं या नहीं कर सकते हैं तो उस परिस्थिती में हम पापूलेशन से प्रतिचैन बिधी के द्वारा शैंपल का चुनाव करते हैं और मान लिया जाए कि हम दस्तो पचास प्रियोज्यों में से शव का चुनाव करते हैं यही सव की संख्या प्रतिदर्श कहलाएगी अर्थात की जनसंख्या से लिया गया वह छोटा समू जो उनसंग उस जनसंख्या का पूंड प्रतिचितो कर रहा है शैंपल कहलाता थे आगे एक और भी महत पूंड कांसेप्ट पर बात करें तो पैरामिटर एंड इस्टेटिक्स दो ऐसे कांसेप्ट हैं दो ऐसे संप्रत्य हैं जिनका ज्यान होना रिसर्च में अत्यन्त आवस्यक है Parameter Statistical Value Related to Population are called Parameter यानि कि वह संख्य की आंकड़े या वह संख्य की गड़ना जो पापूलेशन से प्राप्त होती है जनसंख्या से प्राप्त आंकड़ों को parameter कहते हैं यानि कि जब हम पूरी जनसंख्या से कोई आंकडा निकालते हैं या कोई परिडाम निकालते हैं तो उसे parameter कहते हैं वहीं जब हम Shample से कोई परिडाम निकालते हैं तो उसे statisconom कहते हैं अर्था 00 statistical value related to sample are called statistics जनसंख्या से सम्बंधित प्राप्व्थ सांख्य के मुल्ले को parameter कहते हैं और प्रतिदर्श से सम्बंधित प्राप्व्erved सांख्य के मुल्ले को शांख्य के कहा जाता है अब हम जदतर अनसंधानों में शांख की काही प्रयोग करते हैं यानि कि हम पैरामीटर का प्रयोग कम करते हैं इसके पीछे जो कारण है वह यही है कि जो पैरामीटर होता है या जो पापूलेशन होता है वह अत्यन्थी लार्ज या बड़ी एरिया होती है जिस पर समय, स्रम और धन के अत्यदिक खर्च के कारण अनुशंधान करना संभो नहीं होता है इसके कारण ही हम जनसंख्या से प्रतिदर्स का चुनाओं करती हैं और उस पर अपना अध्यन करते हैं उसी को संख्यकी के रूप में जाना जाता है पैरा मीटर के जो परिडाम होते हैं वो सत्परतिसत सुद्ध होते हैं जिसमें कोई भी तुर्टी नहीं पाई जाती है जबकि प्रतिदर्स से प्राप्त परिडाम अर्थात इस्टेट इस्टिक्स में किसी निकिसी अस्तर पर तुर्टियां आहे जाती हैं आईए इसे उसी उदारण के आधार पर और भी अस्पष्ट करें तो हम देखेंगे कि हमने जो सोद समस्या ली थी उस सोद समस्या के आधार पर हमारे पास टोटल नम्मर आप रिश्पान एक हजार पचास थे यानि कि टोटल जनसंख्या एक हजार पचास की थी जिसे हम जनसंख्या कह रहे थे परन्तु जनसंख्या से हमने प्रतिदर्श का चुनाओ किया जिनकी संख्या सव थी और सव पर ही जब अध्यन करने का नेड़ लिया गया तो वह सव की संख्या प्रतिदर्श कहलाई अब जो प्रतदर्स से प्राप्त परिडाम आए उसे statistics कहा गया और जो जनसंख्या से प्राप्त परिडाम आए उसे parameter कहा गया अर्थाद अगर हम इसे और भी अस्पष्ट करना चाहें तो हम देखेंगे कि कुल एक हजार पचास प्रियोज्यों के अगर आउसत प्रापतांग ग्याद करते हैं suppose that अगर आउसत प्रापतांग पचास आता है वहीं हम प्रतिदर्स पर जब अध्यन करते हैं तो प्रतिदर्स के जो आउसत प्रापतांग होते हैं वो suppose that 55 आते हैं तो अब एक और concept निकल कराता है जैसा कि हम लोग अभी बात किये हैं कि जो parameter होता है वो सत प्रत से सुद्ध होता है और इस्टेट इस्टिक्स में संक्की में कहीं ने कहीं किसी अस्तर पर तूटियों की संभावना होती है यहीं से एक और concept उभर कर सामने आता है जिसे कहते हैं मानक तूटी अर्थात वह सुचकांग जो संक्की तथा parameter के बीच के अंतर को बतलाता है मानक तूटी कहलाता है अर्थात यदि हम अभी दिये गए उदाहरन की बात करें 50 में से 55 का जो अंतर होगा वह एक मानक तूटी का उदाहरन होगा मित्रों आज के इस वीडियों में बस इतना ही यह वीडियों अवस्ते ही आपको विविन परिक्षाओं में उचित मार्ग दरसन परदान करेगा आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में अवस्ते ही बताएए साथ ही साथ इस टाइब की अनेक वीडियों निरंतर इस चैनल पर आती रहेंगी इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अधिक से अधिक सेयर करें ताकि ग्यान का आलोग जन जन तक प्रभावित हो बेसिक टर्मिन रिसर्ट मिताल्जी की अगली सीरीज में हम लोग एक नए कांसिप्ट को लेकर आएंगे